तो और गेमर भाई लोग क्या हालचाल। देखो आज है ना बहुत ज्यादा खतरनाक डिवाइसेस के कंपैरिजन होंगे। सबसे पहला ये हमारे हाथ में Poco X6 Pro, दूसरा है यहाँ पर iQOO Neo 7 Pro और उसी के बाद में है OnePlus Nord 3। आइए तीनों डिवाइस के ना गेमिंग कंपैरिजन दिखाऊंगा एक साथ में। भाई ये तीनों कितने मस्त लग रहे हैं कलरफुल एक साथ में। पहली बात तो पहली बात तो क्यों कर रहा हूँ सबसे पहले तो ये जान लो, क्योंकि यहाँ पर Poco X6 Pro है ना छब्बीस सत्ताईस हजार पे मिलता है डायमेंसिटी 8300 अल्ट्रा के साथ में। अगला डिवाइस है वो है OnePlus Nord 3। भाई ये एक टाइम पे thirty three thirty four thousand का मिला करता था डायमेंसिटी 9000 प्रोसेसर के साथ में, बट आज इसकी प्राइसिंग है ना, या मोस्ट ऑफ इसकी प्राइसिंग सेल के टाइम पे ऐसे कुछ भी या नॉर्मल ऑफर्स पे भी ना थर्टी थाउजेंड नॉर्मल मिलती है और दो हजार रुपए का अमेज़न पे कूपन भी मिल जाता है, तो अट्ठाईस हजार का मिल जाता है ये। उसी के बाद में iQOO Neo 7 Pro ये आया था कुछ समवेयर थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज के आसपास में, और अभी के टाइम पे अमेज़न पर सेल आती है, जैसे भी कुछ ऑफर्स आते हैं या बिना ऑफर के कभी कभी ये फोन की प्राइसिंग थर्टी थाउजेंड बेस कर दी गई है, इवन और भी कम हो चुकी है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड, और उसमें भी दो हजार का कूपन लग जाता है। तो यहाँ पर समवेयर समझ लो सत्ताईस और अट्ठाईस के बीच में ये भी मिलता है, वो भी eight plus gen one processor के साथ में। अब ये बाय करे, ये बाय करे गेमिंग के लिए या Nord 3 बाय करे, तो वो आपको मैं ऐसे डिटेल में समझाऊंगा कि यहाँ पर ये तीनों डिवाइस पर कहां कहां कैसी चीजें निकल कर आती है। और हर एक फोन में ना 45 मिनट, 45 मिनट, 45 मिनट्स की गेमिंग करेंगे, जिसमें ये भी देखा जाएगा कि भाई यहाँ पर कितना परसेंट बैटरी ड्रॉप करेगा ये और टेम्परेचर कितना गेन करेगा। सो ओवरऑल सारा सिनेरियो एक साथ चेक किया जाएगा। तो चलो इन तीनों में से सबसे पहले मैं कौन सा फोन लेता हूं, मैं ले लेता हूं यहाँ पर iQOO Neo 7 Pro को। भाई इस फोन में अभी जो बैटरी है ना वो है समवेयर कुछ 57% और जो टेम्परेचर है 32 डिग्री के आसपास में। और एक और चीज, हाँ, तीनों फोन के अंदर 90 FPS की गेमिंग करके अनलॉक आती है, तो मैं 90 FPS की गेमिंग पे ही टेस्ट आउट करने वाला हूं और वहां पर रिजल्ट क्या आएंगे वो बताने वाला हूं। तो सबसे पहले अगर इसका टीडीएम का वर्डिक्ट अगर आपको बता दूं, iQOO Neo 7 Pro का टीडीएम पर ये फोन आराम से आपको 88 90 वाले गेमिंग आराम से करवा देता है। कोई ऐसा मेजर इश्यू नहीं है कि भाई वहां पर ऐसे ड्रॉप कर रहा है। अगर आप इसमें मॉन्स्टर मोड लगा के खेलोगे तो डेफिनेटली आपको ज्यादा एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा और आप और ज्यादा अच्छी गेमिंग कर पाओगे इस Neo 7 Pro के अंदर। और एक और बात बता दूं, नया नवेला भाई साहब ये iQOO Neo 9 Pro ये भी आ चुका है मेरे पास और टेस्टिंग चालू है, बट इसकी वीडियो आपको मिलेगी 22 फेब को। उससे पहले मैं डिलीवर नहीं कर सकता, थोड़े से रिस्ट्रिक्शंस होंगे, एम्बार्गो है, that's why. But वो फोन की भी वीडियो आपको बहुत जल्दी, कितने एक्साइटेड हो पहली बात तो इस फोन के लिए वो बता देना। और क्या आप लोग ये दोनों फोनों का कंपैरिजन देखना चाहते हो या फिर OnePlus 12R, क्योंकि सेम प्रोसेसर के साथ में सेम प्राइसिंग पर आ रहा है, तो वो भी कॉमेंट करके बता देना। तो टीडीएम पे डेफिनेटली Neo 7 Pro ने कोई तकलीफ नहीं करी है।
इरांगल पे जैसे शिफ्ट करते हो ना, तो जैसे 90 FPS में थोड़े बहुत कभी कभार ड्रॉप के टाइम पे मतलब एनिमीज आसपास में आते हैं, थोड़े बहुत फ्लक्चुएशन वहां पर आपको मिलेंगे, उसमें कोई बड़ा मेजर ऐसा रोल नहीं है। लेकिन अगर मैं इसकी एवरेज गेमिंग करवा दूं ना आपको, समझ लो आराम से ये 85 के आसपास वाली गेमिंग करवा देता है। और अगर FPS थोड़े बहुत नीचे जाते भी हैं तो वो 80 तक होके आ जाते हैं, बट 80 के 85 की एवरेज गेमिंग आप इसके अंदर कर सकते हो, इवन उससे ज्यादा वाली भी FPS गेमिंग आप Neo 7 Pro पे कर पाओगे। और वैसे है ना, आप लोग इन तीनों डिवाइसेस में अगर आप होते तो कौन सा परचेस करते हैं, overall scenario, gaming scenario, whatever जो भी आपको सही लगता है उस हिसाब से, तो वो कमेंट करके मुझे जरूर बता देना। और इन तीनों फोन में ना आपने जो टेस्टिंग देख रहे हो ना, उसमें सबसे लोएस्ट FPS कौन सा देखा रहेगा वो कमेंट करके बता देना। और कौन सा कंटेंट और बनाना चाहिए, कौन सी और वीडियो मुझे बनानी चाहिए, वो भी आप कमेंट करके बता सकते हो। और एक और चीज, सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि वो बहुत ज्यादा जरूरी है। जल्दी से जल्दी सब्सक्राइबर मतलब बढ़ाने, ऐसे पीछे नहीं रहना, दैट्स वाई सब्सक्राइब कर लेना।
तो Neo 7 Pro में ओवरऑल सिंपल वर्डिक्ट तो ये है कि काफी अच्छा गेमिंग करवाता है भाई। 90 FPS में FPS भी आप लोगों ने देख ली है, 45 मिनट्स की गेमिंग में बहुत अच्छा परफॉर्म करा है। और एक और चीज है कि अगर आप इसका बैटरी ड्रॉप वगैरह जो है वो आपको मैं वीडियो के एंड में दिखा देता हूँ, बट अभी जो नेक्स्ट फोन में लूंगा ना वो होगा यहाँ पर Poco X6 Pro। अभी इसके अंदर जो बैटरी है ना वो है फिलहाल 69% और फोन का टेम्परेचर समवेयर कुछ 31 डिग्री पर है। तो यहाँ पर ये जो प्रोसेसर है जिस प्राइस पर पोको इसे लेकर आए X6 Pro के अंदर, भाई ये एक बेस्ट गेमिंग फोन बन जाता है कम प्राइस के अंदर। और कार्ड ऑफर होगा तो और सस्ता मिल जाएगा, 24-25 हजार के आसपास जो भी है। तो आज के टाइम पे अंडर 30,000 में एक बेस्ट गेमिंग फोन मैं Poco X6 Pro को वो नंबर देना चाहूंगा। आगे जाके कुछ और चेंजेस हो सकते हैं, बट अभी के लिए मेरे हिसाब से अंडर 30,000 में बेस्ट गेमिंग फोन ये मिल जाता है। बाकी अगर टीडीएम की बात करोगे तो भाई डेफिनेटली आपको 90 FPS की गेमिंग बहुत अच्छी तरीके से करने मिल जाएगी। टीडीएम के अंदर तो कोई ऐसे मेजर ड्रॉप देखने भी नहीं मिलेंगे, वो ज्यादा से ज्यादा 88, 89 ऐसे ही चलता रहता है। बाकी जब इरेंगल की बात करोगे ना तो वहां पर आपको समझ लो थोड़े बहुत कभी कभार माइनर से फ्लक्चुएशन आ सकते हैं, जो ज्यादा से ज्यादा होगा 85 के आसपास, बहुत नीचे जाता है, कम ही मैंने देखा इसे नीचे जाते हुए। आप लोगों ने गेम प्ले के अंदर देख लोगे Poco X6 Pro को थोड़ा सा और नीचे जाते हुए तो कमेंट करके बता देना। बाकी डेफिनेटली 90 FPS की गेमिंग इरेंगल पर Poco X6 Pro बहुत ही बेहतरीन तरीके से करवा देता है। और आप इसके अंदर 60 से अगर गेमिंग खेलना भी चाहते हो तो अब तो बॉस मस्त एकदम बेस्ट गेमिंग मिल जाती है बॉस आपको, मतलब 60 FPS के लिए तो कोई कांस्टेंट एकदम मस्त तरीके से चलता है। So yes, Poco X6 Pro काफी अच्छी तरीके से काम कर रहा है गेमिंग को लेकर।
तो अभी यहाँ पर आपने पूरा देख लिया टीडीएम और इरेंगल दोनों सिनारियो में ये फोन आराम से आपको 88, 90 FPS इस तरीके से गेमिंग करवा देता है। तो अभी अगर बात करेंगे नेक्स्ट और आखिरी फोन को लेकर OnePlus Nord 3। अभी ये जो फोन देखो 90 FPS अनलॉक करके देता है, मैं ना नहीं बोलूंगा। देखो अभी OnePlus Nord 3 में जो बैटरी है 47% की है। यहाँ पर रही बात इस फोन के ओवरऑल सिनारियो को लेकर, तो एक बात है, अभी OnePlus में सबसे बड़ा स्कैम कह लो कुछ भी कह लो, 90 FPS ऑन तो करके देता है। आप कितनी भी सेटिंग में जाके चेंजेस कर लो, बूस्ट लगा लो, कांस्टेंट FPS कर दो, डिस्प्ले की रिफ्रेश रेट को हाई कर दो, कुछ भी कर लो, दिखाएगा 90 सेटिंग अगर आप करते हो स्मूथ 90 पर, बट आप जो गेम प्ले करोगे ना, जिसके पास FPS मीटर नहीं होगा वो बेचारा सोचेगा कि मैं 90 में कर रहा हूँ, जबकि यहाँ पर एक बग है या कुछ भी कह लो, वो अभी फिलहाल 90 FPS ना देके 60 FPS दे रहा है, भले आपने 90 पे रखा है। और ये OnePlus का आज का नहीं है, OnePlus के पहले पुराने फोन्स भी है, OnePlus 8T हो गया, OnePlus, और इवन एक Realme का फोन आया करता था, Realme कौन सा तो था यार, उस टाइम उन्होंने पेरिस्कोप लेंस के साथ, इवन जूम लेंस के साथ कुछ निकाला था, 3T था I think so, जो भी मुझे नाम याद नहीं है। बट ये थोड़े डिवाइसेस में इशू थे जो 90 देते थे बट प्ले आप नहीं कर सकते, तो वो सीन आज इसमें भी है। पहले ये चलाते था 90 FPS आता था इसके अंदर और चलता भी था, मतलब 80, 75, 85 ऐसे FPS के ऊपर नीचे लेके जाता था, पर इन्होंने पता नहीं क्या किया, गायब कर दिया और 60 पे इसे रख दिया। तो टीडीएम पे खेल लो तो भी 60 आ रहा है। और कितनी सेटिंग मैंने ट्राई कर, इवन मैंने कॉन्फ़िग और मैंने कुछ फाइल्स में जाके चेंजेस भी कर दिए, कुछ मिनट के लिए, 1 से 2 मिनट के लिए मुझे 90 दिखा भी होगा, बट बाद में पता नहीं वापस ग्लिच मार के वापस ये 60 पे आ जाता है। तो इसकी बात इतनी है कि 60 में आपको ठीक ठाक तरीके से परफॉर्मेंस अच्छी तरीके से मिल जाती है डेफिनेटली, और टीडीएम के अंदर और इरेंगल के मैचेस में भी आप 60 FPS की गेमिंग कर सकते हो। बट जैसे मैंने कहा कुछ तो ग्लिच है इस फोन के अंदर जिसकी वजह से हम 90 की गेमिंग ही नहीं कर पा रहे हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर मैं 90 की बात करने वाला था, बट इन्होंने 90 दिखा के 60 ही किया। सो, अगर अभी फाइनल कंपैरिजन में देखते हैं नंबर वाइज कौन आगे निकल कर आता है, और पहले तो देख लेते हैं बैटरी और टेम्परेचर वाला सीन। तो तीनों फोन के टेम्परेचर कितने स्टार्ट में थे और एंड में कितना डिप हुआ वो आपके स्क्रीन के सामने है, और कितना बेसिकली टेम्परेचर गेन किया वो भी आपको दिखने मिल जाएगा डिग्री के हिसाब से। और सबसे ज्यादा ड्रॉप भी जो बैटरी करी है ना वो OnePlus Nord ने ही करी है, 3 ने। 60 देने के बाद में भी सबसे ज्यादा बैटरी ड्रॉप Nord 3 के अंदर हुआ। तो इसे तो मैं फिलहाल एग्जिट कर दूंगा। देखो जो प्राइसिंग है ना ऑफर कर रहा है ना, उस हिसाब से Poco X6 Pro तो विनर कर जाता है, but iQOO Neo 7 Pro में आपको ओवरऑल सिनारियो, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस और बाकी सारी चीजें भी जो होती है वो भी एक अच्छा एक्सपीरियंस करवा देती है। और अगर आपको 28,000 के आसपास या 29,000 में Neo 7 Pro मिलता है तो डेफिनेटली एक अच्छी चॉइस होगी। पर यहाँ पर विनर आप लोग बताओ, आप होते तो Poco X6 Pro लेते या फिर iQOO Neo 7 Pro लेते, वो आप अपना रिव्यू खुद देना मुझे, मैं खुद देखना चाहता हूँ क्या है, क्योंकि मैं बोलूंगा तो मेरे लिए तो ऐसा हो जाएगा कि ठीक है मेरे हिसाब से ये भी अच्छा है, मेरे हिसाब से ये भी अच्छा है, पर जो यूजर है ना उसके हिसाब से क्या बेस्ट है, जब मतलब जो लेने वाला है, क्योंकि भाई मैं तो मल्टीपल डिवाइस यूज करता हूँ तो मेरे पास ऑप्शंस हो जाते हैं, बट जो बंदा प्राइमरी डिवाइस यूज करेगा उसके लिए कौन विनर है वो बताना आपका जिम्मेदारी हो गया समझ लो। तो आप बताओ क्या सीन है, बता देना। और यस, अगर ये डिटेल तीन फोन का डिटेल कंपैरिजन रिव्यू गेमिंग में जो आपको पसंद आया रहेगा तो कमेंट करके जरूर बता देना। बाकी नेक्स्ट कोई वीडियो होगा डिमांड कर देना, कमेंट लिख देना, और Neo 7 Pro के लिए कितना एक्साइटेड हो वो भी बता देना। और रही बात यहाँ पर सारी चीजों को लेते हुए तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट सब कुछ हो जाना चाहिए, तो कर देना फटाफट। मतलब इस वीडियो पे एटलीस्ट मैं 1000 सब्सक्राइबर तो मांग ही रहा हूँ, तो जितने लोग देख रहे हैं ना सब्सक्राइब का बटन एक बार जरूर दबा देना। मतलब आगे तो मजा आएगा ही आएगा गेमर भाई लोग के लिए तो, बट ओवरऑल एक्सपीरियंस सब कुछ आपको बताऊंगा, सो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। चलो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए टेक केयर एंड बाय।